लोग वा लुद्टाना दो केस है उसी केस में उनका नाम था उसमेल कहा से गिरफ्तार इंद गाजिया लाज गाजिया बत्सी आप अगली सुन्माइक पर एक किस हो रिमांट वहा है वह रिमांट को लेने के लिए वो नए खिरासत में किया मां गोटाला इसमें लगबग 2000 से उपर का गोटाला बताया जाता है जिसमें की मुख आरोपी रजनी प्रिया बताई जा रही है जिनको CBI की टीम ने यूपी के गाजियाबाद के साहिवाबाद से गिरफतार कर आज पट्ना के सिविल कोर्ट में लाया था जहां CBI की विसेश अदालत में उन्हें पेस किया गया और वहीं अगर बात करें तो कहीं न कहीं इनके वकील CBI ने बताया है कि यहां पे जो भी बाते हुई वो विसेश यहीं पूछा गया है कि इनको आने जाने में और खाने पीने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई है वहीं अगर बात करें तो अगली सुनवाई इनकी एक ऐसा गस्त को रखा गया है जिसमें की अब मामला निकल कर सामने आएगा कि क्या कुछ होता है वैसे अगर बात करें तो इस पूरे मामले पर वीडिया से मुखातिब होने के बावजूर भी कुछ भी कहने से बच्ती नजर आई है आड़ोपित रजनिप्रिया क्या कुछ कह रहा है इस पूरे मामले पर रजनिप्रिया के वकील आई ये सिधे सुनवाते है अगर प्रोड्यूस किया गया है नयाएक रासत में गई है एक एगला डेट है जिस आरसी में अरेस्ट किया गया है उसका नमबर है स्पेशल बारा बीस चौदा बटा सतरह अभी तो आरोप क्या है से वेटर आप लोग समझ रहे हैं इसलिए हम से बैटर तो हम लोग खुद आपके दौरा जानते हैं कि क्या मामला है अब मेरा तो आप लोगों उसे तीन सवाल है कि क्रिप्या मुझे बता दे हैं क्या कि हम प्रश्रीजन गोटाला शुरू कब हुआ रजनी प्रिया की शादी कब हुई और रजनी प्रिया कब से कब तक वहां पर स्रीजन में यह एस सेक्रेटरी थी वहां की सचीव थी तीन चीज का जवाब दे दीजिए मेरे लिए बहुत मेरबानी होगा हम लोग के लिए वकील खैसे हुए की भीरे का लेने के लिए वहां क्या का कुछ लानत्य वां कुछ फ्रास्त क statt में बात कोई बात यouse बस एक़ई साथ के लिए और कोई बात ने बस रास्ते में तंग पिया गया कि नहीं। अब को पकड़ के आपको पोजने पाने मिला कि ने सब पुछा गया। भी आई क्या रिमांड पर भी लेगी? नहीं, नहीं, अभी तक करन साथ कुछ नहीं का अगया। कि अगर बात करें तो सिभी आई के विसेश अधालत में इनको पेस किया गया है जहां से इनको अभी फिलहाल के लिए नियाइक हिरासत में भेजा गया वहीं अगली सुनबाई एक कैसा अगस्त को रखा गया है वही अगर बात करें तो यह पूरा मामला स्रीजन घोटाले का मामला 2000 करोड से उपर का बाता आया जाता है और बीते 2017 वर्ष का यह पूरा मामला है जब सिभी आई ने इसकी जांच कर मुक आरोपित रजनी प्रिया को कोशित किया था और उसके बाद इनके पीछे पढ़ गई इन्हें पेस किया गया है फिलाल अभी उनको नियाई कि रासत में भेजा गया है और उनकी अगली सुनभाई एक 20 अगस्त को रखी गई है लगातारा मारी चोटी बड़ी खापरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहा है निविश्कों नेशान